डियर स्टूडेंट, स्वागत है आपका makeiteasy के इस प्लेटफॉर्म पे। बच्चों आज का जो क्वेश्चन है बहुत ही शानदार और बहुत ही जबरदस्त क्वेश्चन है बच्चों। चलिए देखते हैं, पहले क्वेश्चन देख लेते हैं। If the compression ratio is increase in SI engine, भाई एसआई इंजन की पर्टिकुलरली बात हो रही है, अगर आप Compression Ratio को इंक्रीज करते हैं तो knocking की जो टेंडेंसी उस पर क्या फर्क पड़ेगा। अगर आप knocking के बारे में समझना चाहते हैं बिल्कुल कि एसआई इंजन में और सीआई इंजन में, पेट्रोल इंजन में और डीजल इंजन में knocking का फिनोमेना किस तरह से आपका काम करता है, तो आप हमारी प्लेलिस्ट में जा सकते हैं थर्मोडायनेमिक्स की, वहां पे हमने एक वीडियो बनाई हुई है जिसमें हमने पूरा डिटेल में समझा हुआ है कि क्या दोनों की कार्यविधि है, क्या वर्किंग होती है, मैं किस तरह से दोनों में आपका knocking होता है। ठीक है, हमने वहां पे यह भी बताया है कि एसआई इंजन में जो knocking होती है उसको पर्टिकुलर एक नेम दिया जाता है जिसको हम कहते हैं डेटोनेशन। ठीक है, अब जानते हैं जनरली उनको दोनों को बहुत सारी बुकों में आपको क्या है knocking ही मिलेगा, लेकिन अगर इस पर्टिकुलर नेम देना चाहते हैं तो वो डेटोनेशन है एसआई इंजन के लिए। ठीक है, चलिए देखते हैं knocking पे क्या फर्क पड़ेगा आप अगर आप Compression Ratio इंक्रीज करते हैं। इसके लिए सबसे पहले हमें यह समझना होगा कि किस तरह से हम किस तरह से knocking का फिनोमेना आपका हो रहा है एसआई इंजन में। ठीक है, ये हमने डिटेल वीडियो ले रखी है, एक शॉर्ट वीडियो में यहाँ पे भी हम बात बता देते हैं। देखिए ये आपका सिलेंडर है, ठीक है, यहाँ पे आपका स्पार्क प्लग लगा हुआ बेटा, ठीक है, ये आपका पिस्टन है, ठीक है, ये आपका पिस्टन है। इसको थोड़ा नीचे बना देता हूं मैं, मतलब नीचे बनाने का मतलब ये नहीं है कि ये बिल्कुल अभी बॉटम डेड सेंटर पर नहीं, ये टॉप डेड सेंटर पे ही है, लेकिन हम इसको एग्जैजरेट करके दिखा रहे हैं। एग्जैजरेट मतलब बहुत ही बड़ा चढ़ा के इसको दिखा रहे हैं, ये जो आपका क्लियरेंस वॉल्यूम है। ठीक है, अब हो क्या रहा है ध्यान से देखिएगा, हुआ क्या, यहां से जो है आपका क्या हुआ, यहां से आपका क्या हुआ बेटा, स्पार्क होता है। ठीक है, यहां पे क्या है आपका स्पार्क हुआ। ठीक है, अब इसमें पूरा आपका चार्ज है पेट्रोल एंड एयर मिक्सचर, ठीक है, फ्यूल एंड एयर का मिक्सचर आपका है। अब हुआ क्या, पहले इंजन चलना शुरू किया, चल रहा है बढ़िया से चल रहा है। ठीक है, अब एक टाइम क्या हुआ, अंदर बहुत गर्म हो गए। जब गर्म हो गए तो हुआ क्या, कुछ ऐसे पॉइंट्स बने बेटा जहां पे हॉट स्पॉट, जिनको हम बोलते हैं हॉट स्पॉट। सपोज यहां पे एक हॉट स्पॉट बन गया, कहीं पे भी हो सकता है, ज्यादातर हॉट स्पॉट बनने के चांस आपके क्या होते हैं, आपके एग्जिट वाल्व के आसपास होते हैं। ठीक है, एग्जिट वाल्व जो होता है, एग्जॉस्ट वाल्व, उसके आसपास आपके, क्योंकि वहां पे क्या होता है, एग्जॉस्ट गैस आप वहां से बाहर जा रही होती है, तो वहां पे जो है आपका हॉट स्पॉट बनने के ज्यादा चांसेस होते हैं। सपोज अभी के लिए हम ले लेते हैं यहां पे कोई हॉट स्पॉट बनता है, इसका मतलब क्या है, अगर देखिए फ्यूल इसके अंदर है, ठीक है, सपोज मैंने कहा कि यहां से यहां से क्या हुआ आपका, यहां पे आपका क्या हुआ बेटा, ध्यान से देखिएगा कि यहां पे आपका, ठीक है, ये स्पार्क हुआ, ठीक है, स्पार्क हुआ और यहां से आपका क्या है, इस तरह से ये आपकी फ्लेम्स आपकी ट्रेवल कर रही है। और सपोज मैंने कहा, सपोज मैंने कहा कि हुआ क्या कि जब तक ये फ्लेम ट्रेवल कर रही थी उससे पहले क्या हुआ, उससे पहले ही यहां पे क्या हुआ कि हॉट स्पॉट जो क्रिएट हुआ था वहां पे उस हॉट स्पॉट पर टेम्परेचर इतना ज्यादा हो गया कि वो आपका जो फ्यूल है, पेट्रोल है, उसके सेल्फ इग्निशन के बराबर हो गया। उस केस में क्या हो जाएगा कि यहां से स्पार्क वाली जो फ्लेम है यहां तक पहुंचने से पहले यहां पे क्या होगा, एक सेकेंडरी फ्लेम आपकी प्रोड्यूस हो गई और इन दोनों फ्लेम का क्या होगा बेटा, ये दोनों फ्लेम यहां पे आपस में क्या हुई, यहां पे एक पोजीशन, एक लोकेशन आती है जहां पे ये दोनों फ्लेम आपस में क्या होती है बेटा, टकराती है। ये दोनों फ्लेम आपस में यहां पे टकराती है और बहुत ही ज़्यादा नॉइज प्रोड्यूस वहां पे होता है, वाइब्रेट होता है, पूरा आपका इंजन वाइब्रेट करता है, तो इसी को हम knocking बोलते हैं। दिस इज द, ये आपकी क्या होती है, प्राइमरी फ्लेम होती है, ठीक है, ये आपकी क्या है, प्राइमरी फ्लेम आपकी होती है बच्चों। और अगर दूसरी वाली की बात करें हम तो ये आपकी सेकेंडरी फ्लेम होती है, ठीक है, सेकेंडरी आपकी फ्लेम होती है। क्यों होती है? ये जो हो रहा है ये सेकेंडरी फ्लेम उत्पन्न हो रहा है। अगर सपोज मैंने कहा कि सेकेंडरी फ्लेम उत्पन्न होने से पहले ही ये वाला जो आपका ट्रेवल कर रहे थे फ्लेम फ्रंट, ये इस चार्ज को यहाँ पे जो भी चार्ज है उसको खा जाती है, तो सेकेंडरी फ्लेम आपकी क्या है, प्रोड्यूस ही नहीं होगी। बस ये तभी प्रोड्यूस हुआ जब यहाँ पे हॉट स्पॉट हुआ, और हॉट स्पॉट हुआ इस फ्लेम के यहाँ तक पहुंचने से पहले ही यहाँ से क्या है, सेकेंडरी फ्लेम एक चलनी शुरू हो गई, ठीक। तो ये फिनोमेना आपका एसआई इंजन में होता है बेटा, एसआई इंजन में ये फिनोमेना होता है, ठीक है। अब ये क्यों हुआ? ये इसलिए हुआ क्योंकि सिलेंडर के अंदर बहुत हाई टेम्परेचर हो गया था, जिसके कारण हॉट स्पॉट जो है वहां पे, मतलब ओवरऑल तो बहुत हाई टेम्परेचर ठीक ठाक हो गया था, अच्छा खासा टेम्परेचर, लेकिन जो पॉइंट थे कुछ पॉइंट जिन पे बहुत ज्यादा हाई टेम्परेचर था, जो कितने के बराबर था, पेट्रोल के सेल्फ इग्निशन के बराबर, फ्यूल के सेल्फ इग्निशन के बराबर था, इस वजह से ये हुआ। इसका मतलब है ओवरऑल अगर हम देखें तो this phenomena is occurring due to the very high temperature inside the cylinder, ठीक है। और अब हम बात करते हैं कि ऐसा कैसे कैसे हो सकता है। अगर, अगर आप देखेंगे जनरली हम क्या करते हैं, जो आप एसआई इंजन में Compression Ratio रखा जाता है सिक्स टू ट्वेल्व रखा जाता है, और सीआई इंजन में सोलह से बाईस रखा जाता है। इसका कारण, इसका मतलब है कि एसआई इंजन में Compression Ratio कम रखा जाता है। क्यों रखा जाता है? अगर आप Compression Ratio बेटा ज्यादा रखेंगे तो जितना ज्यादा आप Compression Ratio रखेंगे मतलब उतना ज्यादा वो क्या करेगा, जितना ज्यादा Compression Ratio है तो उतना ज्यादा कंप्रेस करेगा, और जितना ज्यादा कंप्रेस करेगा तो आप जानते हैं कंप्रेस जब कोई गैस होती है तो उसका प्रेशर और टेम्परेचर दोनों इंक्रीज होते हैं। तो उस केस में अगर आप एसआई इंजन का Compression Ratio तो बहुत हाई रखते हैं तो उस केस में आपका जो है यहाँ पे हॉट स्पॉट बनने की जो चांसेस है वो बहुत ज्यादा हो जाते हैं, क्योंकि सिलेंडर के अंदर आपका जो यहाँ पे टेम्परेचर है वो बहुत हाई हो जाता है हाई Compression रखने से। इसलिए एसआई इंजन का जो Compression Ratio है हम लो रखते हैं, छह से बारह रखते हैं, और सीआई इंजन का हाई रखते हैं। उसका भी कारण है, उसका कारण आप देखिए, उसका कारण अगर आपको देखना है तो आप वो knocking की जो हमारी वीडियो है उसको उस पर जा सकते हैं। उसका कारण वहां है क्योंकि वहां पे जो आपका knocking होता है वो होता है low pressure inside the cylinder, ठीक। ये यहाँ पे knocking एसआई में क्या होता है, high pressure inside the cylinder, उसके लिए उसके कारण knocking है। वहां पे knocking का फिनोमेना सीआई इंजन में अलग है, वहां पे low pressure inside the cylinder उसके कारण होता है। तो इसलिए वहां हम चाहते हैं कि हाई प्रेशर हो सिलेंडर के अंदर, तो हम हाई Compression Ratio वहां पे रखते हैं, ठीक है। इसमें क्या है, अगर आपको knocking को अवॉइड करना है तो आपको Compression Ratio जो है बेटा वो कम रखना पड़ेगा, लो Compression Ratio आपका होना चाहिए। चलिए अब चलते हैं क्वेश्चन में कि if the compression ratio is increase, मतलब अगर आप Compression Ratio को इंक्रीज करते हैं तो temperature inside the cylinder increase होगा, हॉट स्पॉट आपके बनने के चांसेस बढ़ जाएंगे। अगर ये बढ़ जाएगा चांसेस तो आपका knocking की जो चांसेस हैं वो आपके क्या हो जाएंगे बच्चों, बढ़ जाएंगे। इसका मतलब है knocking tendency will increase if you increase the compression ratio. इस यही कारण है कि सी आई एस आई जो इंजन है आपका, स्पार्क इग्निशन पेट्रोल इंजन, उसमें Compression Ratio हमेशा कम रखा जाता है। क्लियर है? तो अगर अगर आपका Compression Ratio इंक्रीज करते हैं तो आपका क्या है, knocking की टेंडेंसी आपकी इंक्रीज हो जाएगी। तो चलिए बच्चों, अगर आपको ये सेशन पसंद आया हो तो सेशन को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें, और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें, ताकि हमारे इस तरह के हर इंपॉर्टेंट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। Thank you so much for watching this video.